नमस्कार सभी को। मैं आज आपको कक्षा पांचवी विषय भाषा हिंदी माध्यम की पाठ पहला है, देखिए, देखो, पहचानो और चर्चा करो। इसमें एक चित्र दिया गया है और पाठ का नाम है जन्मदिन। पाठ का नाम है जन्मदिन। देखो, पहचानो और चर्चा करो। तो इसमें ये जन्मदिन का ये चित्र दिया गया है। इस चित्र के ऊपर देखिए, यहाँ दाहिनी तरफ एक वाक्य लिखा हुआ है, स्नेह सहयोग का भाव अपार, जन्मदिन का यही श्रेष्ठ उपहार। और इस बाएं तरफ देखिए कोने में एक वाक्य लिखा गया है, दोनों है परिवार की शान, बेटा बेटी एक समान। और नीचे एक वाक्य देखिए यहाँ लिखा है, परंपरा से जन्मदिन है मना, परंपरा से जन्मदिन है मना रहे, मिलकर सभी happy birthday गा रहे हैं। तो इस बच्चों, इस चित्र को ध्यान से देखना है कि इस चित्र में दिया क्या गया है। तो इस पाठ का परिचय देखिए मैं थोड़े में आपको करा रहा हूँ। इस चित्र पाठ में जन्मदिन मनाने के संबंध में दो चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में पारंपरिक ढंग से जन्मदिन का दृश्य दिखाया गया है और इसके नीचे एक और चित्र है। दूसरे चित्र में आधुनिक ढंग से जन्मदिन मनाने का दृश्य दिखाया गया है। तो इन दोनों चित्रों की व्याख्या मैं आपको थोड़े में बता रहा हूँ। तो ये पहले पहले चित्र के बारे में देखिए कि पहले चित्र का का हम विवरण किस तरह से करेंगे। तो पहले चित्र के बारे में देखिए कि पहले चित्र में हमें क्या दिखाई दे रहा है। इस चित्र में एक माता-पिता अपनी बेटी के जन्मदिन पर थाली में दीप जलाकर उसकी आरती उतार रहे हैं। लड़की के मित्र और सहेलियां इसमें शामिल हुए हैं। सभी रंग बिरंगे वस्त्रों में सजे धजे हैं और प्रसन्न मुद्रा में हैं। लड़की का एक मित्र उपहार और उसकी एक सहेली फूलों का गुच्छा लेकर आए हैं। इस चित्र में स्नेह और सहयोग तथा बेटा बेटी एक समान की भावना दिखाई देती है। हम इस दूसरे चित्र के बारे में देखेंगे। देखिए यहाँ अंग्रेजी में happy birthday लिखा हुआ है और इस टेबल पर तमाम मिठाइयाँ दिखाई दे रही हैं और एक देखिए दो बच्चे हैं और जिस बच्चे का जन्मदिन है, देखिए इस चित्र का विवरण मैं आपको थोड़े में बता रहा हूँ, उसे ध्यान से सुनिए। इस चित्र में एक लड़के का जन्मदिन मनाया जा रहा है। लड़के के हाथ में गुब्बारा है। देखिए ध्यान से, लड़के के हाथ में गुब्बारा है और उसके चेहरे पर खुशी है। इस अवसर पर उसका एक मित्र और उसकी एक सहेली इस खुशी में शामिल हुए हैं। लड़की के सिर पर शंकु आकार वाली टोपी है। लड़की के सिर पर शंकु आकार वाली टोपी दिखाई दे रही है। लड़के का मित्र उसे टोपी देते हुए पहनने के लिए कह रहा है, यानी वो टोपी दे रहा है लड़की लड़के को। वहाँ और भी टोपियाँ रखी हुई हैं। बच्चे के पिताजी प्रसन्न मुद्रा में देख रहे हैं। <clears throat> उनके हाथ में थाली है जिसमें मिठाइयाँ हैं। सामने स्वीट, सैंडविच, समोसे, बर्फी, लड्डू, केक, चटनियाँ और सॉस प्लेटों में सजा कर रखे हुए हैं। पानी का जग है, गिलास और प्लेटें सजा कर रखी हुई हैं। जन्मदिन के अवसर पर केक काट कर खुशी मनाई जाती है। उस समय सभी लोग happy birthday to you गाकर शुभकामनाएँ देते हैं। कई उपहार दिए जाते हैं। उसका जन्मदिन है, जिसका जन्मदिन है उसे बड़े लोग आशीर्वाद देते हैं। इकट्ठे होने वाले बच्चे कई खेल खेलते हैं। बाद में जलपान का कार्यक्रम होता है। तो बच्चों, हमने ध्यान से देखा इन दोनों चित्रों को। एक जो है ये आधुनिक आधुनिक युग का जन्मदिन मनाया जा रहा है और इस पहले वाले चित्र में पुरानी परंपरा से जन्मदिन मनाया जा रहा है। इस चित्र के माध्यम से हमें यह समझना है कि बेटा बेटी एक समान है और हमें दोनों का जन्मदिन मनाना चाहिए। और देखिए, जन्मदिन के बारे में थोड़ा परिचय और मैं आपको दे रहा हूँ कि जन्मदिन के बारे में देखिए, जैसे जन्मदिन दो तरह से मनाया जाता है, एक पारंपरिक ढंग से और दूसरा आधुनिक ढंग से। पारंपरिक ढंग वाले समारोह में माँ बच्चे की आरती उतारती है और उसके दीर्घायु की कामना करती है। बच्चा माता पिता और बड़े के चरण छूकर उनसे आशीर्वाद लेता है। आधुनिक ढंग के समारोह में बच्चा जलती हुई मोमबत्तियाँ मुँह से फूंक कर, फूंक मारकर बुझाता है, केक काट, काटा जाता है, लोग happy birthday to you गाते हैं और खुशियाँ मनाते हैं, जलपान करते हैं और उपहार देते हैं। तो इस तरह से ये जन्मदिन मनाने की दो पद्धतियाँ हैं, एक पारंपरिक ढंग से और दूसरी आधुनिक ढंग से।